अभी इस video में बिल्कुल आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप हम LCM by prime factorization method कैसे फाइंड करें यह सीखेंगे। तो जैसे यहाँ पर उदाहरण लेंगे हम, बहुत इंपॉर्टेंट उदाहरण है आपके, बहुत बार है जो एग्ज़ाम में आया हुआ भी है, छब्बीस और नाइन्टी वन का। तो यहाँ पर क्या करने हैं, सर्वप्रथम इनके प्राइम फैक्टर करने हैं। प्राइम फैक्टर करने का मतलब क्या होता है, किसी भी नंबर को प्राइम नंबर के मल्टीप्लाई के रूप में लिखना। ये आपके प्राइम नंबर कौन से होते हैं, ये रहते हैं आपके दो, तीन, पाँच, सात, एक से लेकर दस तक के प्राइम नंबर। आगे कौन है, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस। सर्वप्रथम इसमें दो का भाग करते हैं, भाग एक बार, तीन बार, फिर तेरह में तेरह का भाग है आपका एक बार। इसमें देखा तो आपका दो का भाग नहीं जा रहा है, तीन का नहीं जा रहा है, पाँच का नहीं जा रहा है, लेकिन सात का भाग जा रहा है कितनी बार, एक बार और तीन बार। फिर आपका तेरह में तेरह का भाग एक बार। तो छब्बीस के हमारे गुणनखंड क्या आ गया, दो गुणा तेरह। नाइन्टी वन के गुणनखंड क्या आ गए, सात गुणा तेरह। हमें क्या चाहिए, LCM. ठीक है, करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है। हमें ऐसा गुणनखंड लेना है जो यहाँ भी है, यहाँ भी है, यानी इसमें सभी फैक्टर लेना है। तो सर्वप्रथम किसको लेंगे, कॉमन फैक्टर को, तो आपका तेरह, उसके बाद पीछे बचे फैक्टर कौन, सात, और यहाँ कौन, दो। इसको आप गणित की भाषा में कैसे समझेंगे, LCM में सभी फैक्टर लेने हैं तथा उस फैक्टर की अधिकतम घात को लेंगे। अधिकतम घात वाले सभी फैक्टर लेने हैं। तो तेरह एक फैक्टर है, इसका अधिकतम घात कितना है, यानी अधिकतम ये कितनी बार आया हुआ, एक ही बार आया हुआ। सात अधिकतम एक बार आया हुआ, दो आपका अधिकतम एक बार आया हुआ, ऐसे समझेंगे। ठीक है, गुणा करते हैं, कितना आ गया, एक सौ बयासी आ गया। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने अपना LCM by prime factorization method find करना सीखा। मैं उम्मीद कर रहा हूँ ये video आपके लिए उपयोगी है। YouTube पर सुरेंद्र खिलेरी सर्च करें और हमारे अन्य video देखें।